तो गाइज़ आज के इस वीडियो में आपको मैं ये एलईडी Light के Ampere और वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा, वो मल्टीमीटर की हेल्प से गाइज़। तो गाइज़ वीडियो के एंड तक ज़रूर से बने रहिए, क्योंकि वीडियो के एंड में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। तो गाइज़ आप ये देख सकते हैं मैं इसको Light को चलाने के लिए तीन पॉइंट सात Volt की एक लिथियम आयन बैटरी यूज़ कर रहा हूँ, जो कि गाइज़ आपको आसानी से साठ सत्तर रुपये की मिल जाएगी। और गाइज़ ये मल्टीमीटर है, इसकी मदद से मैं चेक करके दिखाऊंगा। तो गाइज़ सबसे पहले आपको इसको ट्वेंटी Volt डीसी पे सेट कर लेना है और गाइज़ आपको प्रॉब को Volt और एम ओम पे सेट कर लेना है। अब गाइज़ आपको क्या करना है, बैटरी का जो प्लस है उसमें गाइज़ एलईडी Light जो है उसका प्लस लगाना है आपको। सो गाइज़ देखिए इसकी जो बड़ी लेग है, इसको मैं दिखाता हूँ, ये बड़ी लेग है, इसको आपको इस एलईडी Light में लगा देना है। Light को बैटरी में सेट करना है गाइज़। अब उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अब गाइज़ जो इसका माइनस है, प्लस, और ये दिखाई लिखा हुआ माइनस, तो आपको क्या करना है गाइज़, मल्टीमीटर के जो दो प्रॉब हैं, एक प्लस एक माइनस, तो जो प्लस वाला है उसको बैटरी के माइनस में लगाना है। तो गाइज़ आपको याद रखना है, बैटरी के जो बैटरी का माइनस है उसमें मल्टीमीटर की प्रॉब का प्लस लगाना है और गाइज़ जो माइनस को प्लस में लगाना है एलईडी Light के। तो गाइज़ आप वोल्टेज यहाँ पे देख सकते थे। सो गाइज़ हमने इसके वोल्टेज तो चेक कर लिए। अब गाइज़ इस एलईडी Light के हम लोग Ampere चेक करते हैं। तो गाइज़ वो भी काफ़ी सिंपल है, आप वीडियो में बने रहिए तब आपको ये भी पता लग जाएगा। सो गाइज़ अब अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज़ जैसे हमने पहले लगाया था, इसका प्लस है वो बैटरी के प्लस में लगा देंगे, एलईडी Light का प्लस। अब गाइज़ जो इसका मल्टीमीटर का प्रॉब है उसको हम लोग सबसे पहले टेन एम पे सेट करेंगे। तो गाइज़ इसको सबसे पहले हम लोग टेन एम पे सेट करेंगे। तो देखिए गाइज़ यहाँ पे टेन एम पे मैंने लगा लिया है। अब गाइज़ इसको आपको मल्टीमीटर को टेन एम पे सेट करना है, क्योंकि गाइज़ हम सबसे पहले ज़्यादा मैक्सिमम से हम लोग स्टार्ट करते हैं गाइज़। तो टेन एम पे सेट कर दिए गाइज़। अब क्या करना है आपको, सेम गाइज़ वही सिस्टम है, जो प्लस है वो माइनस में लगेगा और जो माइनस है वो प्लस में लगेगा। तो मैं गाइज़ मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा प्लस है माइनस। तो गाइज़ देख लीजिए यही प्रॉब प्लस है, तो इसको हम बैटरी के प्लस में लगा देंगे। सो गाइज़ काफ़ी सिंपल चीज़ है और ये बहुत ही अच्छा मेथड जिससे आप एलईडी Light के वोल्टेज और Ampere चेक कर सकते हैं। अब गाइज़ देखिए बैटरी के माइनस में मल्टीमीटर का प्लस लगाना है और जो माइनस है वो उसमें एलईडी Light के माइनस में लगाना है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं Light ग्लो भी कर रही है और Ampere भी शो कर रहा है। सो गाइज़ अब हमने इसका Ampere और वोल्टेज दोनों ही चेक कर लिए एलईडी Light के। अब गाइज़ हमारे नेक्स्ट एलईडी Light की बारी है। तो गाइज़ इसको भी आपको बिल्कुल सेम ही उसी तरीके से चेक करना है। सो गाइज़ आप वीडियो में बने रहिए, तब आपको मैं और सारी एलईडी Light के Ampere और वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा।
सो गाइस अगर आप वीडियो छोड़ के ऐसे ही चले जाएंगे तो फिर आपको पूरी नॉलेज नहीं मिल पाएगी और आपका मल्टीमीटर ख़राब भी हो सकता है गाइज। तो गाइज आप वीडियो में बने रहिए। सो गाइज देखिए इसकी जो एक प्रॉब है, देखिए इसका एक टर्मिनल मैंने इस प्लस में लगा दिया। गाइज प्लस को आपको प्लस में लगा देना है। तो देखिए गाइज प्लस को प्लस में मैंने लगा दिया। अब जो मल्टीमीटर का दो प्लस माइनस है, यानी एक प्लस और एक माइनस है, उसमें से जो देखिए गाइज ये पीछे माइनस है, इसमें हम प्लस लगाएंगे। देखा गाइज, और उसके बाद जो माइनस है वो एलईडी Light के माइनस में ही लगेगा। सो गाइज अब यहाँ पे आप रीडिंग दे सकते हैं 1.54 volt के आसपास दिखा रहा है। तो गाइज इसका कंजप्शन 1.54 volt है। सो गाइज ये अप डाउन हो रहा है। अब गाइज अब इसकी अब हम लोग Ampere चेक करेंगे। तो गाइज Ampere चेक करना भी मैंने आपको बताया ही है। तो गाइज ये भी बहुत सिंपल है। सबसे पहले आपको मल्टीमीटर को ऑफ करना है और उसके बाद गाइज इसको 10 Ampere स्विच करना है। तो गाइज मैं 10 Ampere मैंने सेट कर लिया। अब गाइज इसको आपको 10 Ampere सेट कर देना है। तो गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपको इसको 10 Ampere सेट कर लेना है। तो गाइज मैंने 10 Ampere लगा लिया है। अब गाइज इसको फटाफट चेक करते हैं। सबसे पहले इसके गाइज दो प्रॉब है। उसके बाद एलईडी Light में जो हम हमने सबसे पहले देखिए गाइज इसका जो प्लस है इसके प्लस में प्लस लगाएंगे। तो गाइज मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए गाइज ये इसका प्लस है ऊपर वाला। गाइज मैं इसमें आपको सारे डाउट क्लियर कर दे रहा हूँ ताकि आपको कोई ऐसा ना लगे कि मैं कोई फेक ट्रिक बता रहा हूँ आपको। सो गाइज देखिए अभी प्लस लगा दिया। अब गाइज जो माइनस है उसको हम लोग नीचे कर लेते हैं। तो गाइज देखा आपने कुछ इस तरीके से। अब गाइज हम लोग मल्टीमीटर का जो प्लस है बैटरी के हम लोग माइनस में लगाएंगे। सो गाइज देखिए ये हमने बैटरी के माइनस में लगा दिया। अब गाइज इसका माइनस है वो बैटरी के माइनस में लगाएंगे। तो गाइज आप देख सकते हैं zero point zero four ampere. So guys milli ampere था वो। सो गाइज हमने इस एलईडी Light के भी Ampere चेक कर लिए। तो गाइज अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट एलईडी Light के। तो गाइज सबसे पहले हम लोग इसको रीस्विच कर लेते हैं। तो गाइज हमने Volt और ओम पे सेट कर लिया। अब गाइज मैं आपको मेन एलईडी Light के चेक करके दिखाता हूँ। तो गाइज ये Light का आपको बहुत डाउट रहता है कि इसको कैसे चेक करें। तो गाइज मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे चेक करना है। तो गाइज इसका भी बहुत ही सिंपल तरीका है। और गाइज मैं वीडियो के एंड में आपको मैं इसका डायग्राम भी दे दूंगा कि कैसे आपको कनेक्ट करना है, जिससे आपको बहुत ही आसान रहेगा, नहीं तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी गाइज, क्या पता आप ना समझ पाएँ अच्छे से। तो गाइज वीडियो में बने एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको इसका डायग्राम भी दिखा दूंगा। सो गाइज आपको सेम वही काम करना है, इसके प्लस में एलईडी Light का प्लस लगा देना है बैटरी के प्लस में, और गाइज माइनस को छोड़ देना है और बैटरी के माइनस को भी छोड़ देना है।
अब उसके बाद आपको मल्टीमीटर को 20 Volt डीसी पे सेट कर लेना है। सो गाइस मैंने जूम कर लिया है ताकि मैं आपको अच्छे से दिखा सकूँ। अब गाइस जो दो प्रॉब हैं, अब आपको सबसे पहले इसको 20 Volt डीसी पे सेट करना है। अब गाइस जो इस बैटरी का माइनस है उसमें मल्टीमीटर का प्लस लगाना है और गाइस जो ये माइनस है इसमें गाइस आपको इसका माइनस लगा देना है। सो गाइस आप रीडिंग देख सकते थे। सो गाइस देख सकते हैं आप two point eleven ten volt, two point ten volt के आसपास दिखा रहा है गाइस। यानी इसका करंट, इसका सॉरी इसका voltage two point ten volt है। अब गाइस अब नेक्स्ट चीज़ चलते हैं हमारे Ampere पे। सबसे पहले आपको इसको टेन एम पे सेट कर देना है और उसको टेन एम पे कर देना है इसको। देखिए गाइस इस तरीके से। अब गाइस आपको सेम वही चीज़ करनी है। आपको सबसे पहले इसको रेड वाले को माइनस में लगा देना है और जो ये ब्लू वाला है गाइस इसको आपको माइनस में लगा देना है कुछ इस तरीके से। तो गाइस आप देख सकते हैं zero point fifty three sixty nine के आसपास गाइस दिखाया, यानी sixty nine milli ampere. So guys आज की इस वीडियो में आपको मैंने दिखाया कि मल्टीमीटर की मदद से कैसे इन एलईडी Light के Ampere चेक कर सकते हैं और voltage. So guys I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो गाइस अब मैं आपको वीडियो के एंड में इसका डायग्राम दे दूंगा। तो गाइस I hope आप समझ गए होंगे कि कैसे इन सबको चेक करते हैं। तो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।